Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं fyugp semester 4 2022 से 26 सेशन वालों के लिए कि आखिर semester 4 में हम लोगों को कौन सा कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, है ना। क्योंकि semester 3 में हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। semester 3 का एग्जामिनेशन भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। लेकिन आज के वीडियो में जो है ना हम लोग ये समझेंगे कि आखिर आने वाला जो हमारा semester 4 है, है ना, उसमें किस किस प्रकार के सब्जेक्ट जो है हम लोग को देखने पड़ेंगे। क्या मेजर पेपर हमारा 2 रहेगा, 3 रहेगा, क्या क्या सब्जेक्ट रहेंगे, क्या क्या पेपर रहेंगे, हर चीज़ों को हम लोग बिल्कुल डिटेल से समझने वाले हैं, ठीक है। लेकिन आपको बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, जिस प्रकार से आपको semester 2 में, semester 3 में मैंने आपका साथ दिया था, बिल्कुल सेम तरीके से semester 4 में भी मैं आपका फुल्ली तैयारी करवाने वाला हूं। तो वीडियो को अभी से लाइक कर लें, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि semester 4 में आने से पहले आपको हर वीडियो की जानकारी जो है मेरे चैनल के थ्रू से मिल पाए, ठीक है, और हर वीडियो के नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुंच सके ताकि आप semester 4 का तैयारी जो है बिल्कुल डिटेल्स के साथ कर सके। उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp group और Teligram group का लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग दोनों ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। तो देखिए आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं semester 4 के न्यू सिलेबस के अनुसार से, ठीक है, कि आखिर हमको पढ़ना क्या क्या है, है ना, क्योंकि NEP जो आया था 2020, है ना, उसके अनुसार से जानेंगे कि आखिर हमारा सब्जेक्ट जो हमारा पेपर जो है वो क्या क्या है और semester 4 में जो है हम लोग को क्या क्या पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं आपको डिटेल्स के साथ दिखा देना चाहता हूँ इसको। तो देखिए दोस्तों ये रहा हमारा पेपर, ठीक है। इसमें हम लोग जानेंगे कि आखिर कौन सा कौन सा सब्जेक्ट हम लोगों को पढ़ना है। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारा semester 4 है और semester 4 में दोस्तों हम लोग को 6 पेपर पढ़ना है। कितना? टोटल 6 पेपर पढ़ना है, ठीक है। अब मैं आपको डिटेल से बता देना चाहता हूं कि आखिर 6 पेपर हमारा कौन सा कौन सा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आपका semester 4 है ना। देखिए सबसे पहला जो हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों वो AAC पढ़ेंगे, AAC 3। जब हम लोग semester 3 में थे तो हम लोग को कंफ्यूजन था ना, तो semester 2 में जो है ना दोस्तों, semester 3 में जो है ना हम लोग को AAC 2 पढ़ना था, लेकिन सब लोग को कंफ्यूजन के अनुसार से AAC 3 पढ़ा था, कोई दिक्कत नहीं है, मीन सिलेबस में जो है वहाँ पे AAC 3 कर दिया था, लेकिन एक्चुअली में जो है हम लोग को semester 4 में AAC 3 पढ़ना है। और AAC 3 में आपका 2 पेपर रहेगा, या तो फिर आपका इंग्लिश रहेगा या तो फिर हिंदी रहेगा, ठीक है। अब दूसरा जो पेपर आता है वो आपका BSc 2 है। वो क्या है? BSc 2 means आप लोग जो है ना BSc 1 नहीं पढ़े हैं, ठीक है। BSc 1 किसने पढ़ा है? तो ये जो न्यू सिलेबस आया है ना उसके अनुसार से BSc 1 जो कुछ दिन पहले semester 1 का एग्जामिनेशन दिया गया है उन विद्यार्थियों ने BSc 1 semester 1 में कंप्लीट किया था, ठीक है। अब हम लोग semester 4 में आए तो semester 4 में हम लोग को BSc 2 पढ़ना है, ठीक है, वैल्यू एडेड कोर्सेज, ठीक है। semester 1 वाले विद्यार्थी जो है BSc 1 में अंडरस्टैंडिंग इंडिया कुछ पढ़े थे, आप लोगों को भी इसी प्रकार से सब्जेक्ट का लिस्ट आएगा, ठीक है, उसके अनुसार से आपको पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए तीसरा जो सब्जेक्ट पढ़ना है हम लोग को माइनर 2B पढ़ना है। क्या पढ़ना है? Minor 2B। Semester 3 में हम लोगों ने माइनर 1B पढ़ा था। क्या पढ़ा था? Minor 1B। तो यहाँ पे जो हम लोग को माइनर 2B पढ़ना पड़ेगा, ठीक है।
फिर मेजर 6 हम लोग को पढ़ना है, क्या पढ़ना, मेजर 6, मेजर 7 और मेजर 8, 3 मेजर हम लोग को पढ़ना पड़ेगा semester 4 में। कितना, 3 मेजर, मेजर 6, मेजर 7 और मेजर 8, ठीक है। ये 3 पेपर हम लोगों को पढ़ना है, कहाँ पे, semester 4 में, ठीक है। तो ये आपके सब्जेक्ट्स के लिस्ट है। मीन्स कह सकते हैं कि हम लोग 6 पेपर हम लोगों को जो है वो semester 4 में कंप्लीट करना है। कितना, 6 पेपर, जिसमें से 3 पेपर जो है ना दोस्तों आपका मेजर रहेगा, एक पेपर आपका माइनर रहेगा, एक पेपर VSC रहेगा और एक पेपर AEC रहेगा, ठीक है। यही आपके जानकारी थी इस वीडियो के थ्रू से मैं आपको यही बताना चाहता था। अब मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग semester 4 की तैयारी करना चाहते हो, ठीक है, तो इसकी तैयारी दोस्तों मेरे ही चैनल पे आपको बड़े ही आसान शब्दों में करवाया जाएगा, बिल्कुल क्वेश्चन आंसर के साथ में, हर चीज़ों के साथ में जो है आपको तैयारी करवाया जाएगा, आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। तो तैयारी करने के लिए WhatsApp group भी बनाया गया है, ठीक है, Teligram group भी बनाया गया है। जो भी आपको बताया जाएगा उसमें जो है Teligram group में और WhatsApp group में जरूर बताया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग उसके लिए दोनों ग्रुप में अवश्य से अवश्य जुड़ जाएं और अपने दोस्तों को जो है ना ग्रुप के बारे में शेयर करें, ठीक है। ग्रुप का लिंक जो दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनका semester 4 का तैयारी जो है वो बढ़िया से हो सके। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप समझ गए होंगे कि मैं आखिर बताना क्या चाहता था। तो मिलता है इस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।